GASEOUS STATE में आज एक बड़ा ही महत्वपूर्ण टॉपिक पढ़ने वाले हैं और वह है डिफ्यूजन एंड इफ्यूजन। इस डिफ्यूजन एंड इफ्यूजन से क्वेश्चन जो है जितने भी एंट्रेंस एग्जाम होता है उसमें पूछता ही पूछता है, चाहे JEE मेन की बात करो, एडवांस की बात करो या NEET की बात करो, क्वेश्चन आते ही आते हैं। तो इस पर बढ़िया से कमांड होना चाहिए आप लोगों को। तो चलो भाई शुरू करते हैं। पहला टर्म है डिफ्यूजन। ये क्या होता है? It is a spontaneous mixing of gases into each other. मतलब एक से ज़्यादा गैस है और एक दूसरे में मिक्स हो रहा है स्वतः अपने आप। तो ये जो अपने आप गैसेस का एक दूसरे में मिक्सिंग का प्रोसेस है उसी को डिफ्यूज़न कहते हैं। जैसे अगरबत्ती जलाई जाती है और उसका जो सुगंध है पूरे कमरे में फैल जाता है, किसकी वजह से? डिफ्यूज़न की वजह से। गैसेस जो हैं एक दूसरे में स्पॉन्टेनियसली स्वतः अपने आप मिल रहे होते हैं, उस प्रोसेस को कहते हैं डिफ्यूज़न। <clears throat> समझ बात आई? यानी intermixing of gases into each other is called diffusion. एक टर्म है एफ्यूजन। ये एफ्यूजन क्या है? एफ्यूजन डिफ्यूजन का ही एक प्रकार है जिसमें कि डिफ्यूजन एक बहुत ही स्मॉल होल से आ रहा है। इसका मतलब ये, मान लो कि एक कंटेनर है, है कि नहीं, एक कंटेनर है और उस कंटेनर में कोई गैस रखा हुआ है, एक स्मॉल होल कर दिया गया तो जो गैस है बाहर की ओर भागेगा। तो ये भी इंटरमिक्सिंग ही है, गैसेस का इंटरमिक्सिंग ही है, लेकिन यदि स्मॉल होल से हो रहा है वो डिफ्यूजन, गैस का भागना, एस्केपिंग, उसको हम लोग एफ्यूजन कहते हैं। ये जो स्मॉल होल है ना, ये जो स्मॉल होल है उसको हम लोग ऑरिफिस भी कहते हैं, पिन भी कहते हैं, एपर्चर भी कहते हैं और होल भी कहते हैं। सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे होल, यानी स्मॉल होल से किसी कंटेनर में एक स्मॉल होल से गैसेस बाहर की ओर भाग रहे हैं तो उस प्रोसेस को हम लोग कहते हैं एफ्यूजन। यानी बेसिकली होल के साइज का फ़र्क है, है कि नहीं। अगर बहुत बड़ा होल है, जैसे एक कमरा है और इस कमरे का हमने दरवाज़ा को खोल दिया, इंटरमिक्सिंग गैस का होगा तो ये भी होल है, कमरे को जो मैंने खोला बहुत बड़ा होल हो गया, ये जो इंटरमिक्सिंग हुआ वो डिफ्यूज़न कहलाया। लेकिन अगर इस कमरे में छोटा सा हमने होल कर दिया, छेद कर दिया, अब उस छोटे से होल से जो गैस भागेगा, स्केप करेगा, उसको हम लोग कहेंगे एफ्यूज़न। बस इतना सा फ़र्क है। लेकिन न्यूमेरिकल पर्पस से डिफ्यूज़न और इफ्यूज़न का क्वेश्चन रहे, करने का तरीका एकदम बिल्कुल सेम ही होगा। हम लोग पढ़ेंगे यहाँ रेट ऑफ डिफ्यूज़न या रेट ऑफ इफ्यूज़न। तो रेट ऑफ डिफ्यूज़न की बात करो या रेट ऑफ इफ्यूज़न की बात करो, क्वेश्चन किसी का भी पूछेगा, करने का तरीका सेम ही होगा, फार्मूला सेम ही होगा। यानी न्यूमेरिकल पर्पज से डिफ्यूज़न और इफ्यूज़न में कोई फर्क नहीं होगा।
तो कोई भी गैस डिफ्यूज कर रहा है या एफ्यूज कर रहा है, देखो दोनों टर्म इंटरचेंजेबली हम इस्तेमाल कर सकते हैं, न्यूमेरिकल पर्पज से दोनों में कोई फर्क नहीं, चाहे डिफ्यूजन का हो चाहे एफ्यूजन का हो। यानी कोई भी गैस अगर डिफ्यूज होकर के बाहर जा रहा है होल से या एफ्यूज होकर बाहर जा रहा है होल से, तो किस रफ्तार से जा रहा है, उसके लिए होता है टर्म रेट ऑफ डिफ्यूजन या रेट ऑफ एफ्यूजन। आर से रिप्रेजेंट करेंगे, आर का मतलब होगा रेट ऑफ डिफ्यूजन या रेट ऑफ एफ्यूजन। क्या होता है भाई, जैसे यही कमरा है और इस कमरे से गैस बाहर की ओर भाग रहा है, तो गिवन टाइम में जितना गैस भाग गया, जितना गैस का <coughs> मोल भाग गया वो ऊपर में, यानी number of mole of gas diffused out, जितना डिफ्यूज होकर बाहर चला गया ऊपर में, और जितना टाइम लगा उससे डिवाइड कर देंगे, वो रेट ऑफ डिफ्यूजन कहा जाएगा। अब देखो भाई, रेट किसी भी तरह का जो होता है ना, एक पॉजिटिव क्वांटिटी होती है, यानी rate of diffusion by definition एक पॉजिटिव क्वांटिटी होगा। जितना मोल भाग गया तो मोल भाग गया तो पॉजिटिव क्वांटिटी है ना, और टाइम ऑलवेज पॉजिटिव, तो रेट हमेशा ही पॉजिटिव हो गया। तो कितना मोल भाग गया, इनिशियल मोल यदि एन आई था, ऐसे सोचो, इनिशियल मोल यदि एन आई था और फाइनल मोल यदि एन एफ है, एन का मतलब नंबर ऑफ मोल, एफ का मतलब फाइनल जो कंटेनर में रह गया डिफ्यूजन के बाद, नंबर ऑफ मोल फाइनल, और इनिशियल मोल शुरुआत में जो मोल लिया था वो एन आई था, और डिवाइड कर देंगे टाइम से T two minus T one. तो बताओ फाइनल नंबर ऑफ मोल तो अब इस कमरे में कम हो गया ना, कुछ मोल यदि गैस का भाग गया बाहर की ओर तो इस कमरे में नंबर ऑफ मोल जो फाइनल होगा इनिशियल मोल से कम हो जाएगा। यानी फाइनल में से इनिशियल को माइनस करेंगे तो क्या आएगा, निगेटिव आएगा। इनिशियल में से फाइनल को अगर हम माइनस करेंगे तो पॉजिटिव आएगा। यानी बेसिकली अगर डेल्टा एन लिख रहे हो या डी एन लिख रहे हो तो ये वाला टर्म निगेटिव होगा। तो इस निगेटिव को पॉजिटिव करने के लिए क्या कर देना है, माइनस साइन लगा देना है। तो यही रेट हो गया। ये क्या हो गया, रेट ऑफ डिफ्यूजन। चूंकि ये माइनस होगा तो माइनस को प्लस करने के लिए यहाँ माइनस साइन लगा दिया, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। Rate of diffusion is always a positive quantity, इसलिए लिखा minus D N upon D T, मतलब नंबर ऑफ मोल जितना चेंज किया ऊपर में जो कि निगेटिव होगा फाइनल माइनस इनिशियल करने पर, एंड डिवाइड बाय डी टी, ये रेट ऑफ डिफ्यूजन होगा। तो रेट ऑफ डिफ्यूजन एक्सपेरिमेंटली ये फाइंड आउट किया गया बहुत सारे मैथमेटिकल फार्मूला वगैरह लगा करके कि रेट ऑफ डिफ्यूजन गैस का होता है एक पर्टिकुलर होल से जिसका कि क्रॉस सेक्शनल एरिया ए है, वो इस फार्मूले से होता है। Rate of diffusion it is equal to P A N A divide by two pi M R T का स्क्वायर रूट, जहां पर पी है क्या, पार्शियल प्रेशर है, किसका, गैस का, जो कि डिफ्यूज होकर बाहर जा रहा है। मान लो इस कमरे में दो गैस है, एक ओ टू है और एक एन टू है, तो ओ टू भी कमरे से बाहर जा रहा है, एक होल कर दिया इस कमरे में तो ओ टू भी बाहर जाएगा और एन टू भी बाहर जाएगा। तो रेट ऑफ डिफ्यूजन एन टू का अलग से निकालेंगे और रेट ऑफ डिफ्यूजन ओ टू का अलग से निकालेंगे। तो जिसका भी आप रेट कैलकुलेट कर रहे होगे उसी का पार्शियल प्रेशर। कंटेनर में अगर O2 का रेट आपको फाइंड आउट करना है रेट ऑफ डिफ्यूजन, तो कंटेनर में पार्शियल प्रेशर जो लेना पड़ेगा वो O2 का लेना पड़ेगा। अगर N2 का रेट है तो N2 का पार्शियल प्रेशर, यानी P जो है पार्शियल प्रेशर उस पर्टिकुलर गैस का जिसका कि डिफ्यूजन हो रहा है। ए क्या, ए का मतलब area, cross sectional area. Cross sectional area उस होल का जिसके थ्रू में गैस भाग रहा है। अब क्रॉस सेक्शनल एरिया सर्कुलर भी हो सकता है, रेक्टेंगुलर भी हो सकता है, यानी कोई भी होल है उसका एरिया कैलकुलेट कर लेंगे तो ये जो रेट ऑफ डिफ्यूजन है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एरिया का होगा। यानी बाकी पैरामीटर को कांस्टेंट कर दिया तो एरिया जितना बड़ा होगा ना उतना ज़्यादा डिफ्यूजन होगा। N Avogadro constant six point zero two two into ten to the power twenty three, Avogadro number सबको पता है, पाई पता है थ्री पॉइंट वन फोर, एम क्या मोलर मास उस गैस का, आर यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट यहाँ लिख दिया, और टी क्या है टेम्परेचर इन केल्विन, और उसका स्क्वायर रूट कर दिया, तो ये रेट ऑफ डिफ्यूजन है। क्या इस फार्मूले को याद करना है? इस फार्मूले को रटने की जरूरत नहीं है, इसको याद करने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ से रेट ऑफ डिफ्यूजन दो गैस का जो हम कंपेयर करेंगे, उस फार्मूले को जो हम लिखेंगे उन फार्मूले को बढ़िया से समझना और याद कर लेना है। इस फार्मूले को बस सिर्फ इतना देखना है कि अगर टेम्परेचर कांस्टेंट रहेगा तो रेट ऑफ डिफ्यूजन जो होगा, एरिया भी कांस्टेंट है तो रेट ऑफ डिफ्यूजन जो होगा directly proportional to pressure and inversely proportional to square root of molar mass होगा। इस फार्मूले से हम देख सकते हैं कि एरिया अगर होल का चेंज नहीं कर रहा, टी कांस्टेंट है, तो rate of diffusion directly proportional to pressure inversely proportional to square root of molar mass. ये फार्मूला में आगे जा करके इस्तेमाल होगा। अब जो रेट ऑफ डिफ्यूजन वाला अभी फार्मूला हम लोगों ने पढ़ा, वहाँ से एक लॉ निकलता है, ग्राहम्स लॉ ऑफ डिफ्यूजन। इस लॉ के अनुसार क्या कहता है, इस लॉ को समझने के पहले वो जो फार्मूला लिखा था उसको हम लोग देखते हैं। फार्मूला रेट का क्या था भाई, P A N A divide by two pi M R T का स्क्वायर रूट, ये फार्मूला था। कहता है ग्राहम्स लॉ के अनुसार under similar condition of temperature and pressure, मतलब क्या, टेम्परेचर यदि कांस्टेंट है और प्रेशर यदि कांस्टेंट है, यानी मान लो दो गैस है और दोनों गैस का टेम्परेचर सेम है और दोनों गैस का प्रेशर भी सेम है, यानी टी कांस्टेंट है और पी कांस्टेंट है, और एक ही जगह से डिफ्यूजन हो रहा है, एक ही कमरे के एक ही होल से डिफ्यूजन हो रहा है, यानी होल का एरिया भी फिक्स है। क्या क्या फिक्स है, area, cross sectional area, N A तो कांस्टेंट होता है ये बच्चे, प्रेशर कांस्टेंट है और टेम्परेचर कांस्टेंट है। Under similar condition of T and P का मतलब पी कांस्टेंट है, टी पी और टी भी कांस्टेंट है, क्रॉस सेक्शनल एरिया भी कांस्टेंट है, वो चेंज नहीं कर रहा। तो कहता यह है कि रेट ऑफ डिफ्यूजन जो होगा inversely proportional to square root of molar mass होगा, वो तो है ही, दिख ही रहा है। यानी ऐसे केस में रेट ऑफ डिफ्यूजन, आर का मतलब क्या, rate of diffusion Inversely proportional to a square root of molar mass, ये कह रहा है भाई। कब? क्या ये हमेशा है? नहीं, ये तब है जबकि प्रेशर का वैल्यू कांस्टेंट है, टेम्परेचर का वैल्यू कांस्टेंट है, उसको अंग्रेजी में कहते हैं under similar condition of temperature and pressure. और सिर्फ यदि अंडर सिमिलर कंडीशन भी कह दिया तो उसका अर्थ यही होता है under similar condition of temperature and pressure rate of diffusion या rate of effusion is inversely proportional to square root of molar mass. Sir कभी डिफ्यूजन बोलते हैं कभी एफ्यूजन, न्यूमेरिकल पर्पस से चाहे डिफ्यूजन की बात करो चाहे एफ्यूजन की बात करो, दोनों में कोई फर्क नहीं है, लिखने का तरीका एग्जैक्टली सेम ही होगा। तो इसको हम लोग कहते हैं ग्राहम्स लॉ ऑफ डिफ्यूजन। इसको लिखने का एक और तरीका, एक फार्मूला होता है बच्चे, P M is equal to D R T, है कि नहीं? P M is equal to D R T, P pressure, M molar mass, D density, R universal gas constant और टी क्या टेम्परेचर। ये कहाँ पढ़ाया था? मोल कॉन्सेप्ट में पढ़ाया था, अगर भूल गए हो तो जाकर के वहाँ से देखना। P M is equal to D R T, density का कॉन्सेप्ट बहुत डिटेल में पढ़ाया था वहाँ पर। अब प्रेशर कांस्टेंट है, टेम्परेचर कांस्टेंट है, प्रेशर कांस्टेंट है, टेम्परेचर कांस्टेंट है, तो ऐसे केस में इस फार्मूले से हम लोग देख सकते हैं कि प्रेशर यदि कांस्टेंट है, टेम्परेचर कांस्टेंट है, तो molar mass directly proportional to density, molar mass directly proportional to D. D का मतलब क्या? डेंसिटी। ये डेंसिटी है किसका? गैस का है, और किसका रहेगा? गैस के ही तो बारे में पढ़ रहे हैं, डेंसिटी है। यानी बेसिकली अब इसी फॉर्मूले को ऐसे लिख सकते हैं, ऐसे कह भी सकते हैं, स्टेट कर सकते हैं कि under similar condition of temperature and pressure rate of diffusion is inversely proportional to a square root of density of the gas. है कि नहीं interesting? Rate of diffusion inversely proportional to a square root of molar mass as well as rate of diffusion is inversely proportional to a square root of density of the gas. कब? जबकि T और P गैस का कांस्टेंट है, है कि नहीं? ये भी लॉ, ये भी लॉ। एक चीज और, वेपर डेंसिटी के रिस्पेक्ट में लिख सकते हैं क्या? बिल्कुल लिख सकते हैं बच्चे। देखो चूंकि तुमको पता है वीडी का मतलब क्या? वेपर डेंसिटी। ये कहाँ पढ़ाए थे सर? मोल कॉन्सेप्ट में डेंसिटी का जब कॉन्सेप्ट पढ़ाए थे तो वेपर डेंसिटी भी पढ़ाया था, बढ़िया से देख लेना अगर भूल गए हो तो। तो वेपर डेंसिटी का फार्मूला होता है molar mass divide by two, gas का मोलर मास डिवाइड बाय टू। अब यहाँ से हम देख सकते हैं कि मोलर मास जो हुआ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू गैस का वेपर डेंसिटी का हुआ है कि नहीं, दिख रहा है। तो इस लॉ को ऐसे भी कह सकते हैं कि rate of diffusion is inversely proportional to square root of VD. VD का मतलब वेपर डेंसिटी। सबसे ज़्यादा जो फार्मूले में यूज होगा, इस्तेमाल होगा, वो ये वाला, rate of diffusion is inversely proportional to square root of molar mass of the gas. कब? जबकि टेम्परेचर का वैल्यू कांस्टेंट है, प्रेशर का वैल्यू कांस्टेंट है, उसको कहते हैं under similar condition of temperature and pressure.
अब दो गैस है भाई, और दोनों गैस का रेट ऑफ डिफ्यूजन या रेट ऑफ इफ्यूजन के बीच में कंपेयर करना है, तो कैसे करेंगे? कंपैरिजन से ही क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछता है कि दो गैस है और दोनों का रेट का रेशियो बताओ। रेट का रेशियो का मतलब कंपैरिजन हो गया किसके किसके बीच में, गैस वन और गैस टू के बीच में। तो यहाँ पर हम लोग सीखेंगे comparison of rate of diffusion between, B W का मतलब क्या, बिटवीन टू गैसेस। दो गैस है, एक गैस वन कह दिया, दूसरा गैस टू कह दिया, वो दो गैस कोई भी हो सकता है, मान लो हीलियम है, ओ टू है, एटसेट्रा। तो उसके लिए हमने डिफाइन कर दिया आर वन जो है वो रेट है पहला वाला गैस का, rate of diffusion first gas का, और are to जो है rate of diffusion second gas का। यानी बेसिकली आर वन और are to, are का मतलब रेट ऑफ डिफ्यूजन, वन का मतलब पहले गैस का, आर का मतलब रेट ऑफ डिफ्यूजन, टू का मतलब दूसरे गैस का। यानी आर वन और R two rate of diffusion है रिस्पेक्टिवली पहला गैस का और ये दूसरा गैस का। क्लियर? एम वन और एम टू मोलर मास है, एम वन का मतलब मोलर मास पहले गैस का और एम टू जो है मोलर मास दूसरे गैस का। तो क्या कहता है, under similar condition of temperature and pressure. कुछ केस लेने वाले हैं यहाँ पर, कंपेयर करने के लिए कुछ केस लेंगे। पहला केस, केस वन, बढ़िया से सीखोगे न्यूमेरिकल पर्पस के लिए। ये जो केस मैं सिखाने जा रहा हूँ, पढ़ाने जा रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसी से न्यूमेरिकल आपका सॉल्व होगा। तो पहला केस है under similar condition, under similar condition of T and P, मतलब टेम्परेचर और प्रेशर कांस्टेंट है। तभी पढ़े थे कि रेट ऑफ डिफ्यूजन जो होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू, इनवर्सली कह दो, डायरेक्टली बोलोगे तो वन अपॉन स्क्वायर रूट बोलना पड़ेगा, inversely proportional to square root of molar mass. मान लो कि हमारे पास एक कंटेनर है, है कि नहीं, और उसमें गैस पहला वाला रखा हुआ है जिसका कि मोलर मास एम वन है और पार्शियल प्रेशर पी है। अब इसमें होल कर दिया, ऑरिफिस दोनों कंटेनर में, दूसरा गैस भी जो हम ले रहे हैं ना, दोनों का जो ऑरिफिस है बिल्कुल सेम है, कुछ भी मेंशन नहीं है, तो मानेंगे कि ऑरिफिस जो होल है उसका क्रॉस सेक्शनल एरिया सेम है। इसमें गैस टू है, गैस टू, गैस टू का मोलर मास एम टू है और इसका पार्शियल प्रेशर भी पी है। कंटेनर में गैस टू का पार्शियल प्रेशर भी पी है। क्या सर एक ही कंटेनर में दोनों रह सकता है? बिल्कुल रह सकता है। एक ही कंटेनर में अगर होगा तो एक ही कंटेनर में दोनों गैस का पार्शियल प्रेशर सेम होना चाहिए, और एक ही कंटेनर में है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, टेम्परेचर सेम ही होगा भाई।
यानी यहाँ पर ये कह रहे हैं कि इसका टेम्परेचर टी है तो इसका भी टेम्परेचर टी है। बात समझो, ये दो अलग-अलग कंटेनर लिया और दो गैस है, दोनों गैस का पार्शियल प्रेशर सेम है, दोनों गैस का टेम्परेचर सेम है, तो कहते हैं under similar condition of temperature and pressure. अगर एक ही कंटेनर में रहता और एक ही कंटेनर से एक ही होल से दोनों गैस बाहर भाग रहा होता, डिफ्यूज कर रहा होता या एफ्यूज कर रहा होता, तो कोई दिक्कत है नहीं, उस केस में तो टी सेम ही होगा। और दोनों गैस का पार्शियल प्रेशर भी सेम होना चाहिए। पार्शियल प्रेशर सेम होने का मतलब नंबर ऑफ मोल भी सेम होगा। एक ही कंटेनर है और पार्शियल प्रेशर सेम है तो प्रेशर का रेशियो मोल के रेशियो के बराबर, यानी कि प्रेशर बराबर तो नंबर ऑफ मोल भी बराबर होगा। ये पढ़ाया था कहाँ पर, Dalton's law of partial pressure में जाकर के देखना। तो चलो भाई, क्रॉस सेक्शनल एरिया सेम है, under similar condition of pressure and temperature की बात कर रहे हैं। ये भी गैस इधर से भागा और ये भी गैस, दूसरा वाला गैस भी बाहर की ओर भागा। तो कहता ये है कि जो रेट का रेशियो होगा R two upon R one जो होगा वो इस तरह से होगा, rate is inversely proportional to square root of molar mass. R two के लिए एम टू नीचे और आर वन के लिए एम वन ऊपर। ये फार्मूला हो गया इस केस के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है जो कि आपको याद कर लेना है। यानी रेट का ratio inversely proportional to square root of molar mass के रेशियो के बराबर होगा। ध्यान रखना है, टू टू वन वन और इसका स्क्वायर रूट है कि नहीं। Under similar condition of temperature and pressure कह दिया तो रेट का रेशियो हम इस फार्मूले से कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इस फार्मूले को आपको याद कर लेना है। कभी-कभी क्वेश्चन में अंडर सिमिलर कंडीशन ही सिर्फ लिख देता है, तो अंडर सिमिलर कंडीशन का अर्थ होता ही है बच्चे कि under similar condition of temperature and pressure. तो ये पहला केस हुआ। दूसरा केस, अगर मान लो दो गैस है और दोनों का पार्शियल प्रेशर सेम नहीं बल्कि डिफरेंट है, एक ही कंटेनर में दो गैस रखा हुआ है, ऐसा सोचो एक कंटेनर था जिसमें कि दो गैस मौजूद थे, ये क्रॉस सेक्शनल एरिया है, दोनों गैस निकलेगा यहां से। गैस वन जिसका कि मोलर मास एम वन है, पार्शियल प्रेशर पी वन है और number of mole N one है। एन वन का मतलब नंबर ऑफ मोल पहले वाले गैस का। गैस टू, दूसरा गैस भी इसी कंटेनर में है, मोलर मास एम टू है, पार्शियल प्रेशर पी टू है, डिफरेंट पार्शियल प्रेशर इस बार है, और number of mole N two है। यानी एक ही कंटेनर में अगर दो गैस है और दोनों का यदि मोल सेम हो जाए तो पार्शियल प्रेशर सेम होगा, लेकिन अगर दोनों का मोल डिफरेंट है तो पार्शियल प्रेशर डिफरेंट होगा। यानी पी वन और पी टू दोनों बराबर नहीं है तो एकदम पक्की बात है कि दोनों का मोल बराबर नहीं होगा, N one is not equal to N two. अब ये दोनों गैस यहां से भागेगा, है कि नहीं, डिफ्यूजन होगा।
तो इसका हमको रेट को देखना है, रेट का ratio R two upon R one ये लिखना है, ये क्या होगा। तो देखो भाई, थोड़ी देर पहले जो मुख्य फार्मूला हम लोगों ने रेट का पढ़ा था, एग्जैक्ट जो फार्मूला था, उसमें देखा था कि रेट जो है directly proportional to partial pressure का होता है, यानी रेट का रेशियो पार्शियल प्रेशर के रेशियो के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। R two upon R one directly proportional to P two upon P one and inversely proportional to square root of molar mass, यानी नीचे में मोलर मास दूसरे वाले का और ऊपर में पहले वाले का। तो यदि पार्शियल प्रेशर गैस का डिफरेंट है एक कंटेनर में और वहां से डिफ्यूजन हो रहा है तो प्रेशर का रेशियो भी आप लेंगे। सर तो पहले वाले फार्मूला में ये प्रेशर का रेशियो आपने लिया, लिया बच्चे, पहला वाला फार्मूला यानी under similar condition of temperature and pressure में भी हमने प्रेशर लिया। Under similar condition of temperature and pressure का मतलब ये हुआ कि दोनों का पार्शियल प्रेशर सेम है, तो दोनों का पार्शियल प्रेशर अगर सेम रहेगा तो P और P लिखोगे तो P P क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। यानी इस फार्मूले का ही पहला केस एक स्पेशल केस हो गया जिसमें कि पार्शियल प्रेशर बराबर है, तो उसको कहते हैं under similar condition of temperature and pressure. और एक ही अगर कंटेनर में है तो कहने की जरूरत ही नहीं है कि दोनों का टी क्या है, सेम है। देखो टेम्परेचर के बारे में जनरली जिक्र करेगा भी नहीं, हम मानते हैं कि टेम्परेचर हर जगह सारे जितने भी कंपेयर करो गैस का सबका सेम ही है। तो ये फार्मूला आया। अब जरा ध्यान से देखो, तो एक फार्मूला तो प्रेशर वाला और मोलर मास के रिस्पेक्ट में आ गया, इसको तो आपको याद कर ही लेना है। लेकिन कभी-कभी प्रेशर का रेशियो ना दे करके मोल का रेशियो देता है, तो हमने आपको बताया है चूंकि प्रेशर का जो रेशियो होता है P two upon P one is equal to mole के रेशियो के बराबर होता है। ये N two upon N one है क्या, number of mole gas two का या number of mole gas one का है कि नहीं। यानी बेसिकली यदि आपको R two upon R one लिखना है मोल के रेशियो के रिस्पेक्ट में तो P two upon P one को लिख सकते हो N two upon N one, और ये हो गया M one upon M two. ये बड़ा इंपॉर्टेंट फार्मूला है दोनों। अगर प्रेशर का रेशियो दिया रहेगा तो ऊपर वाला फार्मूला इस्तेमाल कर लेंगे, और अगर मोल का रेशियो दिया हुआ रहेगा दोनों गैस का तो नीचे वाला फार्मूला हम इस्तेमाल करके रेट का रेशियो कैलकुलेट कर सकते हैं, जो कि न्यूमेरिकल में आगे बहुत सारे क्वेश्चन से समझेंगे। तीसरा केस देखो कैसा हो सकता है। एक कंटेनर है जिसमें कि एक गैस नहीं बल्कि गैसियस मिक्सचर है, मतलब एक से ज़्यादा गैसेस मौजूद हैं। मान लो दो गैस है, तीन गैस है, यानी गैसियस मिक्सचर है, और दूसरे कंटेनर में एक ही गैस है, कोई प्योर गैस है। मान लो इसमें हीलियम और सी एच फोर है और इसमें ओ टू गैस है। तो रेट ये जो गैसियस मिक्सचर का होगा, रेट ऑफ डिफ्यूजन पूरे गैसियस मिक्सचर का जो कि भाग रहा है, एक ही साथ भाग रहा है, जो भी गैसेस इसमें मौजूद हैं सब एक ही साथ भाग रहे हैं, उसका जो रेट होगा और रेट प्योर गैस का जो होगा उसके बीच में हम कंपेयर करेंगे, यानी रेट का रेशियो। रेट का रेशियो का मतलब हम ये कहना चाह रहे हैं कि ये जो रेट है कौन सा मिक्सचर का, गैसियस मिक्सचर है, तो रेट किसका, मिक्सचर का, एंड बटा रेट किसका, प्योर गैस का। प्योर गैस में कोई एक ही गैस होगा, उसमें दूसरा कोई गैस मिला हुआ नहीं होगा। तो under similar condition, condition applied है क्या भाई, under similar condition, under similar condition, under similar condition कह दिया ना बच्चे, तो इसका अर्थ होता है under similar condition of temperature and pressure. मैं फिर कह रहा हूं, बार बार कह रहा हूं, कभी कभी क्वेश्चन में लिखता ही नहीं टीएनपी, फिर भी शॉर्ट में लिख दिया अंडर सिमिलर कंडीशन का मतलब होता है under similar condition of temperature and pressure. तो कभी भी under similar condition of temperature and pressure की बात करें ना, तो प्रेशर वाला टर्म कैंसिल हो जाता है। P two upon P one, P one और पी टू दोनों बराबर है तो क्या होता है, कैंसिल आउट हो जाता है। तो प्रेशर वाला वो जो रेशियो लिखते थे उसको हम नहीं लिखे क्योंकि पी पी तो कैंसिल हो गया। यानी बेसिकली हमको क्या लिखना पड़ेगा, मोलर मास का रेशियो। नीचे में किसका मोलर मास, मिक्सचर का, मिक्सचर का मोलर मास नीचे में, और ऊपर में किसका, प्योर गैस का। तो कोई अगर गैस जैसे O2 है तो उसका मोलर मास तुमको पता है कि 32 है, लेकिन मोलर मास मिक्सचर का वो तो नहीं पता ना, वो निकालना पड़ेगा। दो गैस है या तीन गैस है तो average molar mass gaseous mixture का कैसे निकालते हैं ये आपको बढ़िया से आना चाहिए। कहाँ सिखाया था, मोल कॉन्सेप्ट में सिखाया था, अगर भूल गए हो तो वहाँ देखोगे, और यहाँ न्यूमेरिकल में भी आगे हम सिखाएंगे। यानी बेसिकली आपको यहाँ पर मोलर मास मिक्सचर का कैलकुलेट करना पड़ेगा। किस फार्मूले से, अगर मान लो दो गैसेस है तो M one N one plus M two N two plus M three N three, depend करता है कितना गैस है। अगर दो गैस है तो दो बार, तीन गैस है तो तीन बार, चार गैस है तो चार बार, यानी प्लस ऐसे करते जाएंगे। यानी जितनी गैसेस हैं उसका मोलर मास और number of mole, molar mass और नंबर ऑफ मोल का मल्टीप्लिकेशन कर देंगे। ये सिखाया था मोल कॉन्सेप्ट में एवरेज मोलर मास कैलकुलेट करना। तो अगर ये नहीं समझ पा रहे हो तो क्या करोगे, वीडियो में चले जाओगे, मोल कॉन्सेप्ट वाला एवरेज मोलर मास वाला वीडियो ढूंढोगे, उसमें ये बढ़िया सिखाया है, काफ़ी न्यूमेरिकल भी करवाया हुआ है। और डिवाइड करते हैं टोटल मोल से, यानी N one plus N two plus N three, अगर तीन है तो तीन बार, चार है तो चार बार, पाँच है तो पाँच बार। ये मोलर मास मिक्सचर का आपको मिल जाएगा। मोलर मास मिक्सचर का यहाँ पर हम पुट करेंगे, प्योर गैस का मोलर मास आपको पता ही रहेगा, रेट जो है आपको मिक्सचर का और प्योर गैस का मिल जाएगा। ध्यान में रखते हुए यह फार्मूला कब वैलिड है, under similar condition of temperature and pressure. चौथा केस, ये एक बड़ा ही स्पेशल केस है। इस केस पर आपको न्यूमेरिकल ना के बराबर कहीं मिलेगा। ऐसा केस जो मैं पढ़ाने जा रहा हूँ, इस पर जो क्वेश्चन पूछता है वो IIT एडवांस में पूछता है। यानी यह एक ऐसा स्पेशल केस मैं ले रहा हूँ जो कि एक्चुअल में ऐसा ही होता है, जो कि यहाँ पर मैं बता रहा हूँ।
पीछे वाला जो किया कुछ एजम्पशन के साथ किया, इसमें कोई एजम्पशन नहीं है। देखो ये जो रेट ऑफ डिफ्यूजन हम लोग पढ़ते हैं ना, rate of diffusion directly proportional to partial pressure. Rate of diffusion is directly proportional to partial pressure. Basically directly proportional to partial pressure नहीं बल्कि पार्शियल प्रेशर के डिफरेंस का होता है। जैसे मान लो इस कमरे में O2 gas है और एक होल से O2 gas बाहर जा रहा है और कमरे के बाहर भी O2 gas है, तो बाहर और अंदर में O2 gas का जो पार्शियल प्रेशर का डिफरेंस जो होगा उस पर रेट डिपेंड करता है। तो अभी तक हम लोग मान रहे थे कि अगर इस कमरे में O2 gas है तो बाहर में O2 gas मौजूद ही नहीं, मौजूद ही नहीं है, यानी बाहर में O2 gas का पार्शियल प्रेशर जीरो है, ऐसा मान रहे थे। तो जितना जो रेट हमने लिखा था उसके अनुसार वो सही था, लेकिन एक्चुअल में क्या होता है यहाँ समझोगे। जैसे दो गैस है, गैस वन और गैस टू, दो गैस है, दोनों का मोलर मास अलग अलग, एक का एम वन दूसरे का एम टू, और दोनों गैस का पार्शियल प्रेशर कंटेनर में पी वन और क्या पी टू, पी वन और पी टू है, इजंट it. और बाहर में भी गैस वन मौजूद है जहां डिफ्यूज होकर बाहर जा रहा है, यानी मान लो एक कमरा है, एक कमरे का बाहर है, तो कमरे के बाहर में भी गैस वन भी है और गैस टू भी है। तो गैस वन का पार्शियल प्रेशर कमरे के बाहर में पी वन डैश है और गैस टू का कमरे के बाहर में पी टू डैश है। तो रेट ऑफ डिफ्यूजन जो होगा ना किसी भी गैस का, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू सिर्फ पार्शियल प्रेशर उस कंटेनर में उसके बराबर नहीं, बल्कि directly proportional to partial pressure का डिफरेंस का होता है। सर पीछे में तो सब पार्शियल प्रेशर लिखा, ये एजम्पशन था कि बाहर में वो वाला गैस पहले से मौजूद नहीं है, तो ये पी वन डैश का वैल्यू जीरो था, पी टू डैश का वैल्यू जीरो है। लेकिन अगर ऐसा कह ही दिया कि बाहर में भी वो पर्टिकुलर गैस मौजूद है, जो कि सर ऐसा क्वेश्चन कहाँ पूछेगा, IIT एडवांस में पूछ सकता है, बाकी NEET में JEE मेंस में ऐसा अभी तक ना आया है और ना आने की चांसेस है, लेकिन कॉन्सेप्ट एकदम बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। ये जो रेट ऑफ डिफ्यूजन होता है, rate of diffusion directly proportional to partial pressure के डिफरेंस का होता है, P माइनस पी डैश, ये होता है पार्शियल प्रेशर के डिफरेंस का, जो कि एक कंटेनर में गैस का प्रेशर है और एक कंटेनर के बाहर का। अब आप क्वेश्चन को बड़े आराम से रेट को कंपेयर कर सकते हो, है कि नहीं। R two upon R one क्या लिखते थे, P two upon P one लिखते थे, यही लिखते थे, और मानते थे कि बाहर में वो गैस है ही नहीं, तो पार्शियल प्रेशर का जो डिफरेंस था वही हो जाता था जो कि कंटेनर में पार्शियल प्रेशर है। लेकिन यहाँ पर बाहर में भी दूसरा वाला गैस है जिसका कि पार्शियल प्रेशर पी टू है, पी टू डैश, और पहला वाला गैस का partial pressure P one dash है। ये होता है directly proportional to partial pressure के डिफरेंस का रेशियो। और क्या भाई, स्क्वायर रूट मोलर मास पहले गैस का और ये मोलर मास दूसरे गैस का, ये आपका हो जाता है। तो इस पर न्यूमेरिकल आपको ना के बराबर मिलने वाला है। मैक्सिमम जो न्यूमेरिकल मिलेगा जिसमें कि कुछ नहीं लिखता, नहीं लिखता इसका मतलब जहां से डिफ्यूजन हो रहा है मान रहा है कि बाहर में वो गैस पहले से मौजूद है ही नहीं। बात समझ में आई? नोट कीजिए इसको।
अब जरा देखो, हम लोगों ने रेट ऑफ डिफ्यूजन जो डिफाइन किया वो था कि number of mole diffused per unit time, जितना मोल डिफ्यूज होकर बाहर चला गया और टाइम से हम लोग डिवाइड कर देते हैं, तो mole diffused per unit time, ये रेट हम लोगों ने कहा रेट ऑफ डिफ्यूजन। अब जरा सोचेंगे कि मान लो कि जो गैस बाहर गया, जो गैस बाहर गया उसका कुछ नंबर ऑफ मोल है और उसका वॉल्यूम मेजर किया गया under similar condition of temperature and pressure, यानी दो गैस है, दोनों का मोल है और दोनों के लिए टी और पी सेम है, तो ऐसे केस में number of mole directly proportional to volume, यानी कि जो मोल का रेशियो बाहर में चला गया वो वॉल्यूम के रेशियो के बराबर होगा, यानी बाहर में जो गैस डिफ्यूज होकर बाहर चला गया उसका मोल का रेशियो और वॉल्यूम का रेशियो बराबर होगा। कब? जबकि वॉल्यूम को मेजर किया जाएगा under similar condition of temperature and pressure. यानी बेसिकली देखो रेट लिख रहे थे, दो गैस था वही लिख रहे हैं R two upon R one, तो नंबर ऑफ मोल जो गैस का डिफ्यूज किया एन टू डैश कह लो, डिवाइड बाई टी टू, मान लो टाइम टी टू लगा, दूसरा वाला का number of mole N two dash diffuse किया और पहला वाला का एन वन डैश डिफ्यूज किया डिवाइड बाई टी वन। ये बेसिकली एन वन और एन टू है क्या? ये जो एन टू डैश है mole of gas to diffused out, मतलब जो बाहर चला गया डिफ्यूज्ड आउट है कि नहीं। ये एन वन डैश क्या है? ये भी मोल है गैस किसका, वन का, जो कि डिफ्यूज होके बाहर चला गया। नंबर ऑफ मोल जो हम लिख रहे हैं ना बिना डैश वाला, प्रेशर का रेशियो जो पीछे वाला फार्मूला में केस टू में जो लिखा P two upon P one equal to N two upon N one, वो बिना डैश का लिखा है, डिफ्रेंशिएट करने के लिए यहाँ डैश कर दिया। ये बिना डैश वाला जो मोल लिख रहे हैं जो कंटेनर में मौजूद था, जो कंटेनर में मौजूद है वो प्रेशर अप्लाई कर गया, करेगा। जो कंटेनर के बाहर चला गया उसके चलते तो कंटेनर में प्रेशर नहीं ना होगा। जो बाहर चला गया वो रेट को डिफाइन करता है। तो जो कंटेनर के बाहर चला गया, समझोगे बढ़िया से, जो कंटेनर के बाहर चला गया डिवाइड बाय टाइम, यानी मोल डिफ्यूज पर यूनिट टाइम, जो कंटेनर के बाहर चला गया डिवाइड बाय टाइम, ये रेट कहलाता है। तो number of mole diffused out per unit time, इसको हमने डैश से लिखा, डैश से लिखा, तो एन टू डैश हुआ नंबर ऑफ मोल जो भाग गया डिफ्यूज होकर बाहर चला गया दूसरे गैस का, और एन वन डैश जो है नंबर ऑफ मोल पहला वाला गैस का जो कि डिफ्यूज होकर बाहर चला गया। टी टू दूसरे वाले गैस का टाइम लगा और टी वन पहले वाला, मान लो कि अलग अलग टाइमिंग दोनों का, दोनों गैस का अलग अलग टाइमिंग में रेट आपने मेजर किया। अब क्या करें, जो मोल का रेशियो होगा वो वॉल्यूम के रेशियो के बराबर होगा। Under similar condition of T and P number of mole directly proportional to volume. तो जो आप वॉल्यूम मेजर करेंगे, volume diffuse per unit time T two, volume diffuse per unit time, यानी कि number of mole diffuse per unit time, number of mole diffuse per unit time, ये मोल का जो रेशियो है वो वॉल्यूम के रेशियो के बराबर होगा।
कहाँ से बता रहे हैं? P V equal to N R T से। टी कांस्टेंट है, पी कांस्टेंट है, तो उस केस में नंबर ऑफ मोल का रेशियो वॉल्यूम के रेशियो के बराबर होगा। तो ये we to और वी वन को डिफाइन करते हैं बच्चे। ये we to है क्या? वॉल्यूम। किसका वॉल्यूम? कंटेनर का वॉल्यूम नहीं है, वॉल्यूम ऑफ गैस टू, ये जो नंबर ऑफ मोल डिफ्यूज किया उसका वॉल्यूम डिफ्यूज्ड आउट। और ये वी वन क्या है? ये भी वॉल्यूम है, किसका? गैस वन का, जो कि डिफ्यूज होकर के बाहर चला गया। तो इस कॉन्सेप्ट पे भी बहुत क्वेश्चन पूछता है। अब जरा ध्यान से देखो, अगर टाइमिंग सेम रहेगा, यानी दो गैस से एक ही कंटेनर से डिफ्यूज हो रहा था, दोनों के लिए टाइम अगर सेम है तो टी टी क्या हो जाएगा? कैंसिल, टी टी क्या हो जाएगा? कैंसिल, यानी मोल का रेशियो वॉल्यूम के रेशियो के बराबर हो जाएगा और वही रेट का रेशियो कहा जाएगा। तो जितना भी कॉन्सेप्ट हम लोगों ने रेट ऑफ डिफ्यूजन का रेशियो कैलकुलेट करने के लिए सीखा, उसको हम लोग फॉर्मुलेट करने वाले हैं। और ये जो फार्मूला मैं लिखने वाला हूँ यही महासूत्र है, इसी फार्मूला से सारा क्वेश्चन आपका सॉल्व होगा। देखोगे सब ध्यान से, एक एक टर्म को समझोगे क्या है रेट का। पहले तो ये सोच लेना है कि ये जो हम लिखने जा रहे हैं वो सेम टाइम में, नॉर्मली आप जो कंपेयर करते हैं रेट को ना, उसके लिए गैस का टाइमिंग सेम होता है, यानी फॉर सेम टाइम। पहले लिख लें for same time. Same time का मतलब क्या हो गया? T one is equal to T two हो गया, है कि नहीं? तो रेट का रेशियो लिखते हैं R two upon R one, तुम भी लिख सकते हो, रटना नहीं इसको। तो रेट का रेशियो क्या सीखा था? नंबर ऑफ मोल जो डिफ्यूज कर गया पर यूनिट टाइम, यही तो था। तो नंबर ऑफ मोल जो डिफ्यूज कर गया पर यूनिट टाइम को एन टू डैश कह रहे हैं, जो बाहर चला गया उसको डैश से लिख रहे हैं, and divide by N one dash. यहाँ पर भी टी से डिवाइड करेंगे, यहाँ पर भी टी से डिवाइड करेंगे। टी टी कैंसिल क्योंकि टाइमिंग तो सेम है, टी टू और टी वन का वैल्यू सेम है, यानी रेट का रेशियो और मोल जो बाहर चला गया डिफ्यूज होकर के उसका रेशियो बराबर होगा, इजंट it. यानी क्वेश्चन में आपको रेट का रेशियो पूछे या फिर नंबर ऑफ मोल जो गैस डिफ्यूज होकर बाहर चला गया उसका रेशियो पूछे, दोनों में कोई फर्क नहीं, दोनों बराबर होगा। अब इसको हम लिख सकते हैं, अभी पढ़े थे कि ये जो नंबर ऑफ मोल गैस का डिफ्यूज होकर बाहर चला गया उसका रेशियो वॉल्यूम के रेशियो के बराबर होगा, अभी तो जस्ट पढ़े थे। तो क्या हो जाएगा? V two upon V one, है कि नहीं? V two upon V one, mole का रेशियो जो डिफ्यूज कर गया वो वॉल्यूम के रेशियो के बराबर होगा। अब ये जो वॉल्यूम है, मान लो कि ये जो डिफ्यूजन हो रहा है, ऐसे समझो, यहाँ देखो हम बना रहे हैं, मान लो कि एक के डिफ्यूजन हो रहा है दो गैस का यूनिफॉर्म क्रॉस सेक्शनल एरिया से एक मान लो पाइप है और गैस यहाँ से जा रहा है, तो वॉल्यूम जो होगा ना, वॉल्यूम मान लो कि एक पाइप है, सिलेंड्रिकल है, तो वॉल्यूम क्या लिखते हो, पाई आर स्क्वायर एल, ये तो लिखते हो। एल क्या लेंथ है, यहाँ से गैस आपका डिफ्यूज होके अंदर की ओर जा रहा है। यानी बेसिकली अगर क्रॉस सेक्शनल एरिया आपका कांस्टेंट है, एक ही पाइप है तो उसका आर का वैल्यू कांस्टेंट है। यूनिफॉर्म क्रॉस सेक्शनल एरिया का मतलब ये हुआ कि जिसका क्रॉस सेक्शनल एरिया कांस्टेंट है, आर का वैल्यू कांस्टेंट है, तो पाई आर स्क्वायर क्या हो जाएगा, कांस्टेंट है कि नहीं। सोचने वाली बात है, थोड़ा सा मैथमेटिकल है। तो वॉल्यूम जो होगा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू लेंथ का हो जाएगा, volume directly proportional to length का, यानी जितना वॉल्यूम डिफ्यूज करेगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू उस कंटेनर के, उस पाइप के लेंथ के बराबर होगा। एल का मतलब क्या, लेंथ। मान लो पूरा का पूरा वॉल्यूम भी है और पूरा का पूरा जो लेंथ है वो एल है, यानी बेसिकली हम देख सकते हैं कि वॉल्यूम का रेशियो और लेंथ का रेशियो बराबर होगा। कोई गैस वॉल्यूम we to diffuse किया, उसके करस्पॉन्डिंग लेंथ एल टू था। कोई गैस we one diffuse किया, उसके करस्पॉन्डिंग लेंथ एल वन था। तो वॉल्यूम का रेशियो और लेंथ का रेशियो, जिस पाइप से वो गैस गुजर रहा है, डिफ्यूज कर रहा है, उसका वैल्यू बराबर होगा, रेशियो क्या होगा, बराबर होगा। ये सब फार्मूला बड़े काम आने वाला है। अब लगा देते हैं ग्राहम्स लॉ ऑफ डिफ्यूजन, क्या कहता है, P two upon P one, यहाँ से direct R two upon R one is equal to P two upon P one and square root M one upon M two, M one upon M two, molar mass inversely proportional to square root है कि नहीं, और directly proportional to partial pressure के डिफरेंस का। यहाँ पार्शियल प्रेशर ही सिर्फ कह भी सकते हैं क्योंकि एज्यूम कर रहे हैं कि बाहर में वो गैस मौजूद ही नहीं था, तो P two upon P one के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। और यदि अंडर सिमिलर कंडीशन कह दिया तो पी पी क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, है कि नहीं, तो प्रेशर वाला टर्म ही नहीं आएगा। और प्रेशर का रेशियो नंबर ऑफ मोल के रेशियो के बराबर, यानी P two upon P one को लिख सकते हैं N two upon N one, सब लिख चुके हैं सेकंड केस में बच्चे। और ये क्या, M one upon M two, isn't it interesting. तो हमारे पास ये जो फार्मूला है ना, ये महासूत्र है, सूत्रों का सूत्र। इसी एक महासूत्र से इंटररिलेट करके सारा क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाता है। ये डैश है, सारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है, जहां पर के टर्म को डिफाइन करना जरूरी है। देखोगे सब ध्यान से, ये जो N two upon N one dash वाला लिख रहे हैं, डैश वाला, ये क्या है, ये मोल रेशियो है of gases डिफ्यूज्ड आउट, थोड़ा फर्क समझना जरूरी है ना, जो कि बाहर चला गया उसका रेशियो है। ये बिना डैश वाला N two upon N one, ये क्या है? देखो एक डैश वाला है ना, ये है डैश वाला, और ये जो है बिना डैश वाला N two upon N one. ये बिना डैश वाला कौन सा मोल का रेशियो है? कंटेनर में डिफ्यूजन के टाइम में जो मोल प्रेजेंट था उसका रेशियो है। जो कंटेनर में मौजूद था उसके चलते प्रेशर आएगा ना, तो P two upon P one equal to N two upon N one, यानी basically N two upon N one जो है ये भी मोल रेशियो है। ये सब पता रहना चाहिए। किसका? ऑफ गैसेस। कहाँ पर जो डिफ्यूज होकर चला गया वो क्या नहीं, present in container, present in container, container में जो मौजूद था वो वाला ratio N two upon N one कह रहे हैं, जो कि प्रेशर के रेशियो के बराबर होगा बिना डैश वाला, और डैश वाला जो है जो कंटेनर के बाहर डिफ्यूज होकर चला गया वो रेशियो है। बाकी रह गया एक ratio V two upon V one, तो तुमको पता है, लिख भी चुके हैं। We two upon V one जो है वॉल्यूम का रेशियो है जो बाहर चला गया, लिख ही देते हैं V two upon V one. ये क्या है? वॉल्यूम रेशियो है। किसका बच्चे? ऑफ गैसेस। दो गैस है, उनका वॉल्यूम का रेशियो जो डिफ्यूज होकर बाहर चला गया, डिफ्यूज्ड आउट। डिफ्यूज्ड आउट का मतलब जो बाहर चला गया है कि नहीं। अब एक और रेशियो बच गया L two upon L one, बाकी तो प्रेशर और मोलर मास ये पहले बहुत बार डिफाइन कर चुके कर चुके हैं। तो L two upon L one, ये देखो ये किसका रेशियो है? ये डिस्टेंस या लेंथ का रेशियो है, रेशियो ऑफ लेंथ, लेंथ कहो या डिस्टेंस कहो, दोनों बात सेम है। Travelled by gases through a pipe, और ये अगर पाइप के बारे में कुछ मेंशन ना करे तो भी हम माने कि यूनिफॉर्म क्रॉस सेक्शनल एरिया था, यानी अगर रेडियस उस पाइप का था तो वो कांस्टेंट था, वो चेंज नहीं कर रहा था, तो उस केस में वॉल्यूम का रेशियो और लेंथ का रेशियो क्या हो जाएगा, बराबर होगा। तो इस फार्मूले को एकदम दिमाग में बैठा लेना है और इसी फार्मूले से इंटररिलेट करके सारा ही न्यूमेरिकल आपका सॉल्व हो जाएगा। तो ये थ्योरी हुआ डिफ्यूजन एंड इफ्यूजन पर और उसके करस्पॉन्डिंग फार्मूला हुआ। अब हम लोग अटैक करेंगे इन कॉन्सेप्ट को अप्लाई करने के लिए न्यूमेरिकल्स पर। तो न्यूमेरिकल करेंगे और कॉन्सेप्ट को और भी क्लियर करेंगे।